Hi everyone, this is Amit Kumar आज के स्टूडियो में मैं आपको सिखा रहा हूँ अगर आपका COVID-19 का vaccination कंप्लीट हो चुका है तो आप उसका certificate कैसे download करेंगे हलाकि जब आप vaccine लेते हैं तो एक या दो दिन के अंदर में आपके mobile में एक message आएगा जिसमें ये confirmation message आता है कि आपका dose 1 या dose 2 का जो certificate है वो अब आप download कर सकते हैं अगर message आया है तो भी ठीक है नहीं आया तो भी आप कैसे download कर सकते हैं वो अभी मैं आपको सिखाऊंगा तो चलिए शुरू करते हैं अपना phone लिजिए अपने phone का पहले internet को on कर लिजिए Chrome browser खोलिए तैप किजिए www.covin.gov.in उसके बाद आप इस page पर आएंगे यहां आपको option मिलेगा register या sign in का इस पर click किजिए इसके बाद registered mobile number को यहां पर लिखिए and then click किजिए get OTP पर उसके बाद registered number पर जो भी OTP आएगा उसे यहां पर लिखिए verify and proceed पर click किजिए main page आपके सामने आ जाएगा यहां पर आपका नाम भी दिखेगा dose 1, dose 2 का status भी दिखेगा कि आपने कौन सा vaccine लिया है मैंने अभी तक dose 1 का vaccine लिया है तो उसका यहां पर certificate दिख रहा है जैसी मैं यहां certificate पर click किया download पर click किया मेरा certificate download हो चुका है इस तरह से आप भी कर सकते हैं अगर आपको यह जानना है कि download होने के बाद यह कहां पर जाता है तो उसके लिए अपना file manager खोलें file manager खोलने के बाद download folder पर जाईएगा आपको दिख जाएगा तो अगर आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो like, share, subscribe करना ना भूले thanks for watching